सच्चे भक्तों के हिर्दय में इश्वर का वास होता है भगवान तो बस भाव के भूके होते हैं एक करिश्मा दिल्ली की बुढ़ी मा के साथ होता है जिनकी आवास सुनकर गोपाल दोड़े चले आते हैं और भक्त की सत्यता का प्रमान देते हैं भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत नहीं तो कुछ भी नहीं है भगत है इनकी जान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत मुरली वाले की रोज व्रिंदावन डोले कृष्न को लल्ला समझे शाम के प्यार में पागल हुई वो शाम दिवाने अगर भजनों में लागे छोड़ दे दाना पानी प्यार करन वो लागी किष्ण से अपने पूत्र समान भगत के वश में है भगवान बूढी मा बहुत दिनों से विरंदावन जा रही थी बुढ़ापा आ गया था जब आखरी बार ब्रिंदावन गई तो लड़ु गोपाल की मूर्दी अपने साथ ले आए और उनको बच्चे जैसा प्रेम करने लगे वो अपने क्रिश्न लला को कलेजे लगा कर रखे हमेशा सजा कर रखे वो लाड लगा कर रखे वो दिन में भाग के देखे रात को जाग के देखे कभी अपने कमरे से शाम को जाग के देखे अपनी जान से ज्यादा रखती अपने लला का ध्यान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान जन्माष्टमी का देनाया भूडी मा की तबियत खराब हो गई उन्होंने अपने बेटे और बहुओं से कहा लला को इस्नान करा दो माखन मिस्री का भोग भी लगा दो और चंदन का लेप लगा दो कपड़े वदल दो आज इसका जनम दिन है मन ना होते हुए भी बेटे काम में लग गए मूर्ती हास से छूट कर नीचे गिर गई आवाज सुनकर बूढी मा के दिल को बहुत धक्का लगा जब देखा कि मूर्ती नीचे गिर गई तो बोली पता नहीं मेरे लल्ला को कहां कहां चोटाई वो दहाल मार मार कर रोने लगी गो लल्ला लल्ला पकारे हाए क्या जुल्म हुआरे बुढा पाप गड़ गया जी लाल मेरा कैसे गिरा रे जाओ डॉक्टर को लाओ लाल का हाल दिखाओ अगर इसको कुछ हो गया मुझे भी मार गिराओ रोते रोते पागल हो गई घर वाले परशान भगत के बश में है भगवान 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 मा के कहने पर बेटे डॉक्टर को बुला कर ले आए पड़ोसियों की भीड़ी कठा हो गई अंद विश्वास पर सभी हसने लगे तभी डॉक्टर बोला बना पीतल से मईया ये देरा शाम सलोना बड़ा बेजान है जैसे मिट्टि का ये खिलोना सारी दुनिया में ढूंडो वहम की दवा नहीं है चोट पीतल को आए ऐसा तो हुआ नहीं है केवल तेरी ममता है ये मूर्ती है बेजान बगत के बश में है बगवान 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 डॉक्टर की बास सुनकर बुडिया मा बोली तुझे समझ नहीं आता जरा मशीन लगाकर मेरे लल्ला को चेक कर स्टेथोई स्कोप जब सीने पे लगाएगा तब धड़कन और चोट का पता चलेगा डॉक्टर ने जब स्टेथोई स्कोप लगाया तो मूर्ती का दिल धड़क रहा था डॉक्टर चकरा गया उसके पसीने छूट गए डॉक्टर को आत ज्यान हो गया उसने भावना पूर्ण और भक्ती पूर्ण बाद बुड़ी मा से बताई कि इसकी दवा तो सिर्फ तेरे पास है माई जो ही सीने से लगाया और डॉक्टर चकराया उसने कई बार लगाया पसीना जम कर आया देखिये अदबुत माया रह गया हका बक्का पसीना लगा पोछने छूट गया उसका छक्का धड़क रहा सीना लल्ला का मूर्ती में थे प्राण भगत के वश में है भगवान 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 डॉक्टर अपना सारा सामान वहीं छोड़कर जाने लगा तो बढ़िया मा बोली अरे अपना सामान तो लेता जा तब डॉक्टर आखों में आसु भरके बोला अब इसकी जरूरत नहीं है मा तूने मेरी आखें खोल दी मा से मिलने की खात ये लल्ला मचल गया था तुम्हारी गोद में आने जरा सा उचल गया था तुम्हारी गोद में आने जरा सा उचल गया था तु इसको गोद में ले ले लल्ला मुसकाने लगेगा गोद में खुद भी नाचे तुम्हें भी नचाने लगेगा कस के पकड़ियों लल्ला तेरा थोड़ा सा शैतान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत के वश में है भगवान इस करिश्मे को सुनकर इस सच्चाई को सुईकार तो करना ही पड़ेगा कि देख तेरे लाल की माया बड़ा घबरा रहा हूं जहां से तु लल्ला लाई वही पर जा रहा हूं बुला कर तुने मुझे को बड़ा एहसान किया है आज से सारा जीवन उसी के नाम किया है एक एहसान कर दे तेरे लल्ला से कह दे वही ब्रिंदावन में मां ए डॉक्टर प्राण दे दे बनवारी मां तू नहीं पागल पागल सारा जहान बगत के बश में है बगवान बगत के बश में है बगवान बगत के बश में है बगवान मा की ममता के आगे देखो भगवान हरे एक पीतल की मूर्ती देखो किलकारी मारे पाव ना होगी सच्ची दिल में जो प्यार होगा हमेशा इस धरती पर यूँ चमतकार होगा मैया तुझको तेरे लला को कोटी कोटी प्रणाम बगत के बश में है बगवान बगत की बश में है बगवान